हेलो नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम आपसे के बीच एक सरकारी योजना लेकर के आए हैं, जिससे कि आप सभी लोग एक हज़ार रुपये हर महीने प्राप्त कर पाएंगे। इस योजना का नाम है Bihar Berojgari Bhatta Yojana। यानी कि बिहार में जितने भी युवा लोग हैं और बेरोजगार हैं, यानी कि उनको अभी तक जॉब नहीं मिली हुई है, तो वो इस योजना का लाभ लेकर के अपना जो भी आगे की पढ़ाई है वो कर सकते हैं, जो कि गवर्नमेंट जॉब या किसी भी प्रकार की जॉब लेने में उसे आसानी मिलेगी। तो ये बिहार सरकार के द्वारा जितने भी बिहार में युवाएँ हैं उन सभी को इस योजना का जो भी लाभ है वो दिया जाता है। तो आइए जानते हैं कि आप सभी लोग किस प्रकार से एक हज़ार रुपये हर महीने अपना जो भी पैसा है वो ले सकते हैं और क्या इसमें आवेदन देने के लिए आप सभी लोग इनमें एलिजिबल है या फिर नहीं, इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए कौन-कौन इसमें फॉर्म को एलिजिबल है फॉर्म को फिलअप करने के लिए और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले बता दें कि ये जो भी योजना है ये Bihar Berojgari Bhatta Yojana है, जो कि बिहार सरकार के द्वारा चलाई जाती है। इस योजना के तहत जो भी स्टूडेंट अपना जो भी पढ़ाई आगे की करने में अक्षम है, यानी कि जो भी स्टूडेंट युवाओं युवा वर्ग के लोग बारहवीं पास कर लिए हैं और आगे की पढ़ाई करने में सक्षम नहीं है या फिर ग्रेजुएशन पास कर लिए हैं, वे सक्षम आगे नहीं है पढ़ाई करने के लिए, ना ही उसके पास पैसे हैं, तो वे लोग इनका जो भी आवेदन दे करके इसका लाभ ले सकते हैं। उनको एक हज़ार रुपये महीने हर महीने जो भी जो पेमेंट है वो दी जाएगी, जिससे कि वे अपना जो भी सामान है यानी कि पढ़ाई की जो भी सामग्री है वो अपना जो भी ले सके और अपनी पढ़ाई को जारी रख सके। तो ये सभी युवाओं के लिए दिया जाता है। तो सबसे पहले बता देते हैं कि इसका Eligibility criteria क्या है इस बेरोजगारी भत्ता के लिए आवेदन देने के लिए। तो यहाँ पे बता दें कि आवेदक बिहार के अस्थायी निवासी होना चाहिए। उसके बाद आवेदक का जो भी पारिवारिक आय है उसका तीन लाख से कम का होना चाहिए। वहीं जो भी बेरोजगार युवा बेरोजगारी भत्ता के लिए आवेदन करेंगे उसकी उम्र सीमा इक्कीस वर्ष से लेकर के पैंतीस वर्ष के बीच में होना चाहिए। यदि युवा का इक्कीस वर्ष से पैंतीस वर्ष से अधिक है तो उसका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी कि वो इसके लिए मान्य नहीं होगा। वहीं आवेदक का अपने नाम से बैंक होना आवश्यक है, खाताधारक से खाता से आधार सीडिंग होना चाहिए। वहीं अभी तक किसी भी सरकारी पद पर कार्यरत नहीं होना चाहिए, यानी कि जो भी इन युवा इसका लाभ लेना चाहते हैं वो सरकारी जॉब कहीं भी काम नहीं कर रहे होंगे और ना ही उसका जो भी जॉब है लगा होगा, तभी वे यहाँ पे जो भी इस योजना का लाभ है वो ले सकेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आवेदक के पास बारहवीं पास तथा ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। यदि बारहवीं पास किए हुए हैं तो भी इसको यहाँ पे लाभ ले सकते हैं, यदि ग्रेजुएशन करके बैठे हैं तो भी इसका लाभ ले सकते हैं। तो इनमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा बताया हुआ हूँ, वो यहाँ पे आप सभी लोग आकर के अपना जो भी चेकआउट कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आप सबको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ से आप सभी लोग इजीली आकर के पढ़ सकेंगे किस प्रकार से आप सभी लोग अपना आवेदन इसमें दे सकेंगे। स्टेप बाय स्टेप आप सभी को इसमें प्रोसेस बताया गया कि कैसे ऑनलाइन करेंगे, कैसे स्टेटस को चेक करेंगे। वहीं साथ ही साथ यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक भी प्रोवाइड किया गया है ऑनलाइन करने का। यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन, यहाँ से अपना Registration करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करके जो भी आपसे का फॉर्म है वो फिल करेंगे। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करके सबमिट करेंगे। उसके बाद जो भी अपना स्टेटस है वो चेक करेंगे। जैसे ही आपसे जो भी एप्लीकेशन वो पास हो जाता है तो आप सबको जो भी एक हज़ार रुपये की महीने की राशि है वो आप सभी के सीधे बैंक अकाउंट में भेजनी शुरू कर देगी। तो ये आप सभी लोग इनका जो भी लाभ ले सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि आप लोगों का किसी प्रकार का कन्फ्यूजन है तो नीचे।